Hello and welcome back. देखिए, जब आपको FSx file server for Windows सीखना है तो उसके लिए आपको Active Directory भी सीखनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि विंडोज़ फाइल सर्वर है और विंडोज़ हैवीली डिपेंड होता है Active Directory पे। तो हमारा ट्रैक aws ही है, हम AWS FSx file server सीख रहे हैं, पर एज अ प्री रिक्विसाइट हम बात कर रहे हैं Active Directory के बारे में। ये बहुत ज़रूरी है, क्यों? क्योंकि आगे जब हम IAM identity and access management सीखेंगे तब भी हमें aws और Active Directory का जिक्र करना पड़ेगा। और इसीलिए अगर आपको अभी से मालूम है Active Directory के बारे में तो ये हमें FSx file server for Windows में भी हेल्प करेगा और आगे IAM सीखने में भी हेल्प करेगा। हमने ये डिसाइड किया है, हम जो भी प्री रिक्विसाइट्स हैं वो इस सीरीज़ में डाल देंगे, जिसके कारण आपको अलग-अलग वीडियो से प्री रिक्विसाइट्स ढूंढने की ज़रूरत ना हो। सो, आप इस वीडियो में समझेंगे Active Directory the Microsoft product और उसका हम यूज़ करेंगे नेक्स्ट वीडियो में विथ FSx। अब बहुत ही सिंपल तरीके से हम Active Directory को समझेंगे। देखिए, मेरे पास यहाँ पे फाइव कंप्यूटर्स है, ओके। अब ये फाइव कंप्यूटर्स को मैंने नेटवर्क से, यानी कि एक नेटवर्क स्विच से कनेक्ट किया है। हमने इसे प्रीवियस वीडियो में भी बात किया था कि अगर आपके पास मल्टीपल कंप्यूटर्स है तो आप डेटा लोकल कंप्यूटर में स्टोर करोगे या आप सेंट्रलाइज्ड डेटा स्टोर करोगे, यानी कि आप एक सर्वर बनाओगे, ओके, और पर्टिकुलरली आपका जो भी डेटा है, राइट, उस सर्वर के अंदर स्टोर करोगे। जैसे मेरे पास एक सर्वर अभी है और ये भी मैंने नेटवर्क से कनेक्ट कर लिया और मेरा सभी कंप्यूटर्स का डेटा मैं इस पर्टिकुलर कंप्यूटर में स्टोर करूंगा, जिसको हम बोलते हैं file server. Okay, it is my file server. अब यहां पे बिफोर Active Directory क्या प्रॉब्लम आता था और Active Directory ने क्या प्रॉब्लम सोल्व किया वो मैं आपको समझा रहा हूं। माइक्रोसॉफ्ट ने 2000 सर्वर, विंडोज सर्वर 2000 के साथ Active Directory को लॉन्च किया।
उसमें उन्होंने हमें एक centralise identity and access management दिया और इसका बहुत ही बड़ा यूज केस है जब आपके पास मल्टीपल सर्वर्स है, मल्टीपल कंप्यूटर्स है और आप सभी डेटा सेंट्रलाइज स्टोरेज में स्टोर करते हैं। जस्ट इमेजिन कि हमारे पास कोई Active Directory जैसी कोई चीज़ है ही नहीं तो क्या होता। यहाँ पे क्या होगा, जैसे मेरे पास एक यूज़र है जिन्होंने यहाँ पे डेटा स्टोर किया, बैठा यहाँ पे है, डेटा स्टोर कर रहा है वो सर्वर पे। अब उस यूज़र का नाम है ए, तो यहाँ पे just said that like A file, okay. अब यहाँ पे एक दूसरा यूज़र बैठा है जिसका नाम बी है, बी ने भी यहाँ पे स्टोर किया, तो let's say that B file. अब विदाउट Active Directory प्रॉब्लम क्या था कि सिस्टम जो है वो आइडेंटिफाई नहीं कर सकती थी कि ये ए यूज़र है और ये बी यूज़र है, ये दोनों अलग-अलग है। सिस्टम वही आइडेंटिफाई करती थी कि यहाँ पे दो फाइल पड़े हुए हैं और इसके कारण प्रॉब्लम ये था कि ए जो है वो बी का फाइल देख सकता है और बी है जो ए का फाइल देख सकता है और डिलीट भी कर सकता है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमने सबसे पहले जो सिस्टम बनाया था वो था user authentication, right. User authentication का मतलब क्या है, ये सभी सिस्टम में आप यूजर बना दो। जैसे यहाँ पे एक यूजर है ए, यहाँ पे एक यूजर है बी, यहाँ पे एक है सी, डी, ई। तो सभी लोकल सिस्टम में आपने यूजर बना दिए। अब ये आइडेंटिफाई हो गया है कि फाइल कौन बना रहा है, जैसे ये ए का फाइल है, ये बी का है। पर प्रॉब्लम क्या था, यहाँ पे यूजर अकाउंट ए का है तो ए यहीं पे बैठ सकता है। जैसे कि अगर ए को यहाँ बैठना है तो इस कंप्यूटर पे बैठना है तो वो पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहाँ पे यूजर ए का अकाउंट नहीं है। सपोज बी को यहाँ बैठ के अपनी फाइल एक्सेस करनी है तो वो भी नहीं कर सकता क्योंकि बी का इस कंप्यूटर में अकाउंट है ही नहीं। तो एक सॉल्यूशन इसका क्या होगा, हम एक काम कर ले, यहाँ पे ए बी सी डी, जैसे मेरे पास पांच कंप्यूटर है तो ए बी सी डी पांच यूजर यहाँ पे बना दिया, यहाँ पर बी मैं 5 यूजर्स यहाँ पे बना लूंगा, तो जितने मेरे कंप्यूटर्स है उसमें सभी में मैं यूजर्स बना लूंगा और इतने ही यूजर्स मुझे फाइल सर्वर में भी बनाने पड़ेंगे। तो यहाँ पर भी मुझे A B C D A user बनाने पड़ेंगे। अब देखिए, हर एक सिस्टम में आप हर एक यूजर बनाने के लिए जाओगे तो कितना टाइम लगेगा। जैसे मेरे पास अभी 5 सिस्टम है, मैं सब में 5-5 यूजर बना रहा हूँ, इट विल टेक टाइम। पर सपोज अगर मेरे पास 100 सिस्टम्स है और 100 यूजर्स है तो सभी में मुझे 100 यूजर्स बनाने पड़ेंगे। यहाँ पर भी फाइल सर्वर में भी 100 यूजर बनाने पड़ेंगे। और बड़ा प्रॉब्लम यह है कि अगर एक यूजर को डिलीट करना है तो हर एक सिस्टम में जाके उस यूजर का अकाउंट डिलीट करना है। कोई नया एम्प्लॉय हमने हायर किया तो सभी 100 सिस्टम में जाके उसका अकाउंट भी बनाना पड़ता है। तो यहाँ पे हमने यूजर ऑथेंटिकेशन तो कर लिया, पर यूजर ऑथेंटिकेशन है क्या? It is local. It means हमें सभी सिस्टम में हमारा यूजर बनाना पड़ेगा। Now to solve this problem, Microsoft ने विंडोज एनटी में ही एक फैसिलिटी दे दी थी जिसको उन्होंने नाम दिया था new technology directory service, they call it NTDS। पर वहां पे एक लिमिटेशंस थी in the Windows NT during 1997-1998 that आप 40,000 से ज़्यादा यूजर्स और कोई, कोई भी एक ऑब्जेक्ट्स बना नहीं सकते हो। तो यहाँ पे स्केलेबिलिटी इश्यू था। तो विंडोज सर्वर के साथ माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च किया Active Directory. अब Active Directory के अंदर क्या होता है, जितने भी आपके रिसोर्सेज है, जैसे जितने भी फिजिकल रिसोर्सेज है, जैसे ये मेरे वर्क स्टेशंस है, मेरे यूजर्स है, मेरे प्रिंटर्स है, उस सभी रिसोर्सेज का आपको बनाना है एक logical object in Active Directory. और Active Directory डिसाइड करेगी कि कौन सा ऑब्जेक्ट कौन सा यूजर जो है वो एक्सेस कर सकता है। तो यहाँ पे हमें हर एक सिस्टम में जाके इंडिविजुअल यूजर बनाने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, before we are going to create file server, हम सबसे पहले यहाँ पे बना लेंगे एक नॉर्मल विंडोज कंप्यूटर। अब इस पर्टिकुलर कंप्यूटर के अंदर हमें एक रोल डालना पड़ेगा जिसको हम बोलते हैं Active Directory सर्विस।
और जितने भी हमारे वर्क स्टेशन है, जैसे 1 2 3 4 5, ये सभी Active Directory के साथ कनेक्ट हो जाएंगे यूजिंग TCP/IP प्रोटोकॉल। तो यहाँ पे जैसे ही आप अपने वर्क स्टेशन और क्लाइंट कंप्यूटर कनेक्ट करोगे, राइट, वो आपको Active Directory में दिखाई देंगे। अब आपको यूजर्स मल्टीपल सिस्टम में नहीं बनाना है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे एक यूजर बना रहा हूँ A, so A can be log in to any of this computer. अगर मैं यहाँ पे बी बना रहा हूँ तो बी भी कोई भी कंप्यूटर में से लॉगिन हो सकता है। यानी यूजिंग Active Directory मेरा जो फुल प्रोसेस है वो सेंट्रलाइज हो जाएगा। अगर आप इस टाइप का विंडोज सेटअप करते हो तो इसको हम बोलते हैं domain, right, it is known as domain. कई बार आपने सुना होगा विंडोज डोमेन। और जिस कंप्यूटर में हमने Active Directory डाला है, राइट, इसको हम बोलते हैं डोमेन कंट्रोलर। ओके, आपके पास मल्टीपल डोमेन कंट्रोलर भी हो सकता है। अब ये सेटअप हो जाने के बाद आपके पास एक डोमेन कंट्रोलर है, आपके सभी क्लाइंट कंप्यूटर्स इस पर्टिकुलर डोमेन कंट्रोलर के साथ कनेक्टेड है। अब आप यहां पे बनाओगे एक फाइल सर्वर, तो वो भी नेटवर्क के साथ कनेक्ट होगा और ये हो गया आपका फाइल सर्वर। अब फाइल सर्वर भी डोमेन का एक पार्ट होगा, फाइल सर्वर को भी आपको डोमेन के साथ कनेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद कोई भी ऑथेंटिकेशन प्रोसेस होगी वो सेंट्रलाइज हो जाएगी। जैसे कि यहां पे एक यूजर लॉगिन हुआ ए, जैसे ये यूजर लॉगिन करेगा ये कंप्यूटर जो है वो Active Directory के पास जाएगा। There is a user A trying to log in to my, my system, allow. If Active Directory saying yes, वो यूजर यहां पे लॉगिन हो जाएगा। जैसे ही ये यूजर यहां पे फाइल बनाने जाएगा, ओके, Active Directory के पास ये सिस्टम जाएगा, पूछेगा कि भाई एक यूजर है वो ए फाइल बना रहा है, यूजर नेम ए है, उसका फाइल नेम ए फाइल है, उसको मैं स्टोर करने दूं? Active Directory बोलेगी यस, आपका फाइल स्टोर हो गया। अब यहां पे एक यूजर है बी, अब बी जो है वो एक ही फाइल एक्सेस करने जा रहा है। जैसे ही बी वो फाइल एक्सेस करेगा वो फाइल सर्वर फिर से Active Directory के पास जाएगा, पूछेगा एक यूजर है B trying to access file A, permission है तो Active Directory यस बोलेगा, परमिशन नहीं है तो Active Directory ना बोलेगा कि उसको हमें एक्सेस करने नहीं देना है।
अब ये पूरा सिस्टम जो है इसमें दो चीजें हैं, फाइल सर्वर भी है और Active Directory सर्वर भी है। Same process, same kind of system हमें बनाना है और विदाउट Active Directory आपका जो फाइल सर्वर है या तो ऑन प्रीमाइसिस है या तो FSx में है, ये यूज नहीं हो सकता, वो ऑथेंटिकेशन नहीं कर सकता। इट मीन्स आपको Active Directory की ज़रूरत है। और इसीलिए हमने इस वीडियो में समझाया कि Active Directory का यूज़ क्या है। अब हम प्रैक्टिकली ये करेंगे क्योंकि FSx और any SMB server Active Directory के बिना काम नहीं करता है, तो हमें जब FSx का प्रैक्टिकल करना है उससे पहले ये client computers, Active Directory domain controller ready रखना पड़ेगा। उसके बाद हम FSx में जाके उसको भी इसी डोमेन कंट्रोलर के साथ कनेक्ट करेंगे तो पूरा हमारा सिस्टम इसी टाइप का हो जाएगा और हम FSx for file server को सही तरह से समझ सकते हैं। तो इसको जो सिनेरियो आप इस बोर्ड पे देख रहे हो उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेशन करना है कब? नेक्स्ट वीडियो में। देखिए नेक्स्ट वीडियो थोड़ा लंबा रहेगा क्योंकि हम पूरा प्रैक्टिकल समझ रहे हैं। जो भी मैंने आपको बताया, जैसे कि अगर आपको क्वेश्चन होगा कि ये क्लाइंट कंप्यूटर यहाँ पे कैसे कनेक्ट होंगे, उसके लिए DNS की भी रिक्वायरमेंट है, वो पूरा प्रैक्टिकल हम स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस से सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो प्लीज़ वो वीडियो पूरा देखिएगा, ये समझिएगा कि कैसे ये सिस्टम काम करती है। Thank you very much. See you in the next video. Have a nice day. Goodbye.